हेलो रोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे योट्यूब चैनल जोग्रफी दंकित में और मैं अंकित कुमार आप सभी के लिए एक बार फिर से यह रॉक सिस्टम वाला जो वीडियो अधूरा था उसका पार्ट टू लेकर कर आया हूं अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा गया है किसके साधार पर क्या यह है कारलाश सब्सक्राइब करेक्टर सबीक्राइबर किया सकता है फिर जो basic rock होती है उसका जब metamorphism होता है तो वहां से question कैसे पूछे जा सकते हैं सभी को मैंने हमापर detail में discuss किया हुआ है ठीक है ठीक्स्टर जो according to texture है यानि कंड के अधार पे बड़े कंड वाले rocks को क्या कहते हैं छोटे कंड वाले rocks को क्या कहते हैं chemical structure क्या होता है chemical क्या अधार पे rocks को कैसे करके define किया गया है acidic rock क्या है basic rock क्या है क्या characteristics होती है intermediate ultra basic rocks क्या होती है इन सभी को मैंने हमापर detail में discuss किया हुआ है तो अगर आपने पहले वाली वीडियो ने देखिए तो पहले प्लीज इससे पहले उस part को part one को आप देखें ताकि आपको यह अच्छे से बहतर तरी जाते हैं और मैंने इसलिए आपको इसे add क्या हुआ है मैं वही चीज़ें आपके लिए लेकर क्याता हूं जो exam में पूछी गई है या फिर पूछी जा सकती है ठीक है अब हम यहां से हम देखेंगी कि इनसे टोफोग्राफी या फिलेंड फॉम कैसे करके create हो सकते हैं इस च कर सुइब हम पूर यह का है क्रस्ट काफी मोटा है यह आपर लाव भाहर निकल के नहीं आप आया कारे तो कया है आतरिक भाग में पृत्विक है अंटीर The Park में जम जाता है ठीक है या फिर वो अगर यहां से क्रस्ट पतलिया थो वह से यतोड užक्र करके Ultra और जाएगा और प physical इसका outer जो profile है वो अलग तरिगी के होगी ठीक है जैसे हम कई सारे learnforms परणते हैं कास्ट उपरग्राफी में या फिर coastal granuls में कई सारे learnforms परणते हैं थो एक landform गोथा है चाहे हूँ उसका formation एक ही चीज बॉस्था हो ही प्रोसस्स से हो रहा हो लेकिन उसके आकरती जो है अलग-अलग हो सकती है हो सकती है कि ने हो सकती है ना हो सकती है बिल्कुल तो वही चीज है कि यहां पर जब यह लावा उद्गार होता है इसके आकरती अलग-अलग तरीके से हो सकती है उस पर और बाहिये प्रक्रम भी कारदाथ हो सकते बाही प्रग्रम यानि की वैदरिंग हो सकती है, इरोजन उस पर हो करके, वो अलग-अलग शेप ले सकता है, तो इनी को इनी चीजों को हम यहाँ पर स्टडी करने वाले हैं, ठीक है, और एक्जाम में यह चीजे पूछी गई है, इसलिए मैंने इन चीजों को यहाँ पर एड लेकिन यह कहां, यह सर्फिस के नीचे ही यहाँ पर जम गया, ठीक है, बहुत जादा अंदर नहीं है, सर्फिस के थोड़ा ही नीचे है, जब यह यहाँ पर जम जाता है, लेकिन कुछ समय बाद क्या होगा, कुछ समय बाद धीरे धीरे अपरदन होता रहेगा, वो उता रह लावकी ये बाहर से सर्फिस से यहां से अगर हम खड़े हूING तो हमें दिखने लग जाईगी तो इसी प्रकार के आकृती को एक्सोफ फॉलिएशं गंपद या एक्सोफॉलिएशं डों कहते हैं तो कि वह लावा की वह इस्तिलाकरती जो गुंबदाकार अकरती की होती है लेकिन बाहि अपरदन और इरोजन और वैदरिंग के द्वारा क्या है वह बाहर से फिर दिखने लगती है इस प्रगार के इस्तिलाकरती को हम क्या गएंगे और एक सोफ उलेशन गुम्बद अगय होगा इसका जो एक्जाम्पल रांची के पठार में आपको धारवाल Hahaha यहा क्रम कि चत्ताने और होंगे होगतने नीचे की तरफिंग होगी यहां पर आर्क obedience कृम क्षिण की चिताने ए राची के प्रठार के हैं बहुति इनमें क्या होगा इनमें बहुत करेंगे जर्द। जो पानी है हवा है सूरत अफ़ यह सारे चीजह से पक्र कम करेंगे और यह सरा चीज क्या है फिर यह फिर क्या होगा इसका सरफिस से हड़ जाएगा इसके ऊपर से अजविसर पर हड़ ऑप पहर नीचे रहिए आर्कन करम की चटाने जानी की पुरानी चटाने देखने को मिलेंगी तो यहीं चीज क्या कहलाती है एक्जफोलिएशन यह क्योंकि क्योंकि ढूम peng hayat मेसा और बूटी ठीकि मेसा या बूटी क्या है मेसा है पिर बूटी अफ्र जैसे हम मानते हैं устрой कि आभी जैसे हमने डूम को ही हमने क्या किया था यहां पर hex Oreo पॉलेशन डॉम को देखेंगे उसी चीज़ को हम एक्जामपल के सुरू और समझने का प्रयास करें अब यह डॉम है यह बाहिया है ठीक है पृत्वी के सर्फिस पर वो जो डॉम था वो इंटिरियर पार्ट में था यह वाला जो डॉम है माल लेते हम के पृत्वी के सर्फिस सर्फिस पर ढॉम है इसमें कहीं पे जो रॉक है इगंएस रॉक धार लवा वो कहीं पर सॉलिड हो चुका है कहीं पर उंबलायूthen नहीं हो पाएगा और जहां पर रॉक सॉलिड है वहांपर क्या है अपर वरं त बना दिए देखिए यहां का जो पूरा पार्ट है इसका जो इस्तिला करती है उसका पूरा क्या है इरोजन हो चुका यहां पर बीच बीच में आपको देख रहे हैं यह कठोर वाली इस्तिला करती है यहां पर कठोर इग्नियस रॉक है यहां पर सौफ्ट है इग्नियस रॉक कुमिल झिसके किनारे के ने कहले है और उपरेंग कैप सा आपको देखनेगे मिल रहा है तो इस प्रकार कि इसला करती को किनारे कले ढाल वाली जो की आग ने चट्टान वारा बनी है इसे हम क्या कहते हैं मेसा कहते हैं और मेसा का ही अपरदित रूप उसका ही छोटा रूप क्या है बूटी कहलाती है इसे वालकेनिक बूटी भी कहते हैं क्योंकि वालकेनों से बनी विए लावा से बनी विए इसका उधारन आपको राची के पठार में रांची के पठार का जो पश्ची में भागए। उसमें आपको पार्ठ जो चेतः है उसे पाट चेत रहे हुमाँनिय का नाम है पार्ठ ठीक है। तो वहां आपको देखने को इस का एk Barbara मिलेगा। और रांची के इस्थानिय भासा में इसको पार्ट भी कहते हैं तो इसका पूरा जो प्रदेश कहलाता है ठीक है आपको यह क्लियर वहा होगा और यही जो जो जूला मुखी बूटी है जानी वॉलक्वनिक बूटी मेसा की जो अपरदित रूप होती है मेसा का भी छोटा रूप वो आपको USA के Ship Rock में भी देखने को मिलेगा ठीक है यह चीज है ठीक है इसके बाद जो अगला है Landform वो है Hawkback Hawkback क्या है होता क्या है कि जब परददार कोई चटान है यहाँ पर आप देखेंगे लंबे छेतर में ना कि ऐसे वाइड एरिया नहीं बहुती लंबा एरिया में यहाँ पर लावा का उदगार हुआ जो उस लावा के उदगार होने से क्या है यह बाकी एरिया का तो अब क्या हो जाएगा अपरदन हो जाएगा यहां पर यह पूरा अपर दया क्योंकि मुलायम था बीच वाला जो यहां पर यह लावा का उद्दगार हुआ यह कठोर आकर्ती ले लेता है कठोर रूप हो जाता इसका थी सौनिट हो जाता है जिससे केवल और पतली श्रणी का ये रूप होता है जैसे कि आप यहाँ पर देख भी पा रहे है किया है ये लंबी पतली श्रणी का एक रूप है जो कि जो इसके अगल बगल की मुलायम चटानों को काट करके अपरदी स्वरूप ये बनता है ठीक है इसके जो किनारे जो होते हैं ढाल इसका जो ढाल होता है यानि कि डिप एंगल जो होता है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया थी चटान और छेटी धरादल के बीच का जो एंगल है उसे क्या कहते हैं डिप कहते हैं यानि कि नमन ठीक है वो दोनों क्या होते हैं खड़े ढाल वाले होते हैं किसके हॉक बैक के और हॉक बैक से ही मिलते जूलती एक इसला करती होती है जिसे बोलते हैं क्वेस्टा यह यहाँ पर लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है क्वेस्टा लेकिन क्वेस्टा और हॉक बैक में एक अंतर है कि क्वेस्टा के जो एक तरफ के जो लिम्ब है यानि कि एक तरफ के जो लिम्ब है वो तो हॉक बैक की तरह ख़ड़े ढाल वाले होती है लेकिन जो दूसरा लिम है वो देखेंगे आप यहाँ पर क्या है यह ख़ड़ डहल वाले इधर की तरफ आ करती है इधर को ख़ड़ डहल है एक लिम में दूसरे लिम में यह है जंटल स्लोप होता है इस प्रकार की इसला करती है आप देखेंगे क्या कहलाती है क्वेस्टा य यहां पर देखेंगे मैंने कुछ ड्राव किया हुआ है कि क्या चीज धे हैं यहां पर दो चीजे लिखी विए दो तरही की इसलाकर दे एक है अनकर्मफरमिटी एक है डिसकंफरमिटी यानि असम विन्यास और अप संविन्यास क्या होता जब मुद देखेंगे जो है जो यह जमाव होता है देखे एक परत यहां पर दिख रही है आपको कि यह horizontal है एक परत दिख रही है वर्टिकल है इस तरह कि इस्तलाकरति अगर कहीं पर मिलती है तो उसे कहा जाता है Unconfirmity एक परत क्या चैथिज यानि horizontal एक परत लंबवत परते हैं जो लेकिन इनका जो structure है इनका जो सभाव है chemical composition है उसमें अगर अंतर हो है सभी vertical लेकिन इनका structure अलग है इनकी profile अलग है और इनका जो chemical composition है वो अलग है तो उसे कहलाता है disconfermity इसे हम क्या कहेंगे disconfermity या अपसम विन्यास ठीक है इसके बाद अवसादी चटान यानि sedimentary rock से कई और भी इसला करती है बनती है जिनने की हम अलग से detail में discuss करेंगे जैसे lowest है जो वायू द्वारा बनाय जाता है वायू निर्मित इसला करती है और जल निर्मित है हिमानी ज्वारा बनती है पर हिमानी ग्लेशियल या परी ग्लेशियल द्वारा यह सारे चैप्टर अलग अलग है इनको यहां पर detail में discuss करने का कोई मतलब नहीं है इन सभी को जब detail में कराए जाएगा तब समझाएंगे और जो की हम कराएंगे ठीक है यह आने वाले चैप्टर में इनका detail में explanation होगा यहां पर बस आप केवल एक बात को समझ लिए यहां पर इतना सा जो मैंने नीचे एक हिमोड हिमोड क्या है इसको समझ लेते हैं जब हिम नद यानि की जो glacier होता है glacier का जितना भी मलवा है जो deposit है उसको कहीं पर अगर बिछा दिया जाता है तो उसे बोलते हैं हिमोड यानि मौराइन ठीक है इसे कहता है इसे कहते हैं मौराइन और यही सेम चीज़ होती है जलोड में जब जल द्वारा जो sediment हो कहीं पर बिछा दिया जाएगा तो उसे जलोड कहते हैं ठीक है अब यह चार तरीके से अपना जो deposit है वो कर सकता है चार 서울 ट्रल मौराइन ठीकि 이미 obsess अगर वो दो डशीन एक आरा हे मोड इधर से एक आकार मौण इधर से और यह बीच मेंश म्दर कार मिल जाते हैं तो इस मिडन वाले पार्ट को एते हैं जहाँ जहां पर मौराइन डेपॉसिट हो रहा है इस इसको बोलते हैं मिडन हीमोर चैनल जो ending point है यहाँ पर आगर के जम जाता है यह deposit तो इसको कह जाता है terminal यानि अंतिम ही मोड ठीक है तो यह सारी जो इसला करती है यह किस से आगने और अपर जो अवसाधी चट्टा ने है आगने और अवसाधी चट्टा ने उनके अपरदन और वैजरिंग से बनती है ठीक है यह exam में पूछी कई है और exam में इनसे question आगे भी पूछे जा सकते है पूरी संभावना है ठीक है I hope कि आपको यह सारी चीजे समझ में आई होंगी अगर कोई भी confusion रह जाता है तो प्लीज आप मुझसे पूछ सकते बिल्कुल ठीक है और इसका जो पीडिएफ मटेरियल है अब आपको टेलीग्राम चैनल पर बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा और मैं आपको एक बात बता दूँ अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि Geography की Complete Preparation यहाँ पर बिल्कुल फ्री में प्लस आपको PDF मटेरियल पर बिल्कुल फ्री में अवलेबल कराए जाएगा और साथी साथ जितने भी अपडेट होता है एंटी उससे नेट से रेलेटेड और PhD एंट्रेंस हो गया या फिर आपको जो भी वेकेंसी जाती है सभी का मैं यहाँ पर बिल्कुल आपको Information फिरी में प्रोवाइड कराता हूँ तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ जितने शेयर जरूर करें ठीक है और तलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद